इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
WOW Skin Science Macadamia Nut Hair Oil समृद्ध बनावट वाला एक मॉइस्चराइजिंग और पौष्टिक हेयर ऑयल है, जो सूखे, खुरदरे और टूटने वाले बालों और निर्जलित खोपड़ी के लिए आदर्श है। ये सीधे आपकी जड़ों तक पोषक तत्व पहुंचाने में मदद करता है और अपने कंडीशनिंग प्रभाव से कमजोर बालों की रक्षा करता है। ये शुष्क, चिड़चिड़ी खोपड़ी और टूटने प्रवण, पतले बालों के लिए पुनर्स्थापनात्मक देखभाल प्रदान करने में मदद करता है। यह आपकी जड़ों को पोषण और मजबूती देता है और आपके बालों को टूटने से बचाता है। यह एक गैर चिपचिपा, गैर चिकना, हल्का बाल तेल है जो खोपड़ी में आसानी से अवशोषित हो जाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, घुंघराले, मोटे, क्षतिग्रस्त बालों और शुष्क खोपड़ी के प्रबंधन में मदद करता है। दो, ये तेल प्राकृतिक कोल्ड प्रेस तेलों के साथ मिश्रित मैकाडामिया नट तेल, नींबू तेल और विटामिन ई की अच्छाई प्रदान करता है। तीन, एक्टिव तत्व कमजोर जड़ों को पोषण देने, दोमुन्हे बालों को कम करने, क्षतिग्रस्त बालों को बहाल करने, निर्जलित खोपड़ी में नमी की भरपाई करने, सीबम उत्पादन को संतुलित करने और बालों में चमकदार चमक लाने में मदद करते हैं। चार, तेल खोपड़ी को हाइड्रेट और कंडीशन करने में मदद करता है, भंगुर बालों की मरम्मत करता है और घुंघराले बालों को ठीक करता है, जिससे उन्हें पोषण मिलता है, मुलायम और प्रबंधनीय बनता है। पाँच, यह एक पौधे से प्राप्त हेयर ऑयल है। छह, इसमें मैकाडामिया नट तेल है जो oleic acid, calcium, magnesium, vitamin E और एंटीऑक्सीडेंट जैसे आवश्यक फैटी एसिड का एक प्रसिद्ध स्रोत है और बालों के रोमों में प्रवेश करके बालों को मजबूत बनाता है। सात, नींबू का तेल विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है जो ऑक्सीडेटिव क्षति से बचाता है, जो स्कैल्प को साफ करता है और जलन और खुजली को कम करने में मदद करता है। आठ, विटामिन ई एक आवश्यक विटामिन है जो खोपड़ी और बालों के स्वास्थ्य को मॉइस्चराइज और पोषण देता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।